नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल विद्या ज्ञानार्जन में। तो जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि हम यहाँ पे unit 9 पढ़ रहे हैं, रीट के social science subject की तैयारी हम यहाँ पे कर रहे हैं। और जैसा मैंने आपसे वादा किया था कि social science subject में कुल टोटल 12 यूनिट्स है और 12 यूनिट्स में पर जो हर एक यूनिट है उसका हर एक topic मैं यहाँ पे आपको पढ़ाऊँगी। तो जो कि मैं पिछले लेक्चर में हमने जो आज तक 8 लेक्चर हमारे इस यूनिट के हो चुके हैं उसमें हमने पढ़ लिया था राजस्थान के अवस्थिति, विस्तार, आकार और राजस्थान के भौतिक प्रदेश हमारे आज कंप्लीट हो चुके हैं। तो आज हम एक नया topic लेके चल रहे हैं और वो topic है दोस्तों जो मैं आपको बार बार ये बोल रही थी कि अगले वाले चैप्टर में मैं आपको नदियाँ पढ़ा दूँगी, नदियाँ पढ़ा दूँगी। तो नदियाँ तो अब जब मैंने देखा नेक्स्ट topic तो नदियाँ तो हमारे यहाँ पे लिखा ही नहीं हुआ है हमारे syllabus में राजस्थान में, है ना। उसकी जगह लिखा हुआ है राजस्थान में जल संरक्षण और संग्रहण। तो जल संरक्षण और संग्रहण में आएगा क्या, नहरें आ सकती हैं इसमें, नहरें। और इसके अलावा हम जल संरक्षण के लिए क्या प्रयास राजस्थान में करते हैं, तो नहरें और सिंचाई परियोजनाएं ये ज़रूर आ जाएंगे, लेकिन नदियाँ यहाँ पे लिखी हुई नहीं है। लेकिन राजस्थान की ज्योग्राफी दे दी वहाँ, तो मुझे नहीं लगता कि नदियों में से कोई क्वेश्चन आएगा नहीं, या फिर मे बी शायद रीट में नदियों में से क्वेश्चन नहीं आए, लेकिन नहरें और सिंचाई परियोजना हम आगे पढ़ लेंगे जैसे। लेकिन नहरें और सिंचाई परियोजनाएं तभी आपको समझ में आएंगी जब आपको ज्ञान होगा कि राजस्थान में नदियां कहाँ हैं और कौन-कौन सी नदी कहाँ से निकलती है। इवन दो आप रीट को छोड़ दो, आप अगर second grade, first grade, RAS या फिर कांस्टेबल की या फिर और भी किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी राजस्थान की कर रहे हो तो राजस्थान की नदियाँ बहुत इंपॉर्टेंट topic हो जाता है। तो मुझे ज़रूरी नहीं लगा कि मैं नदियों को छोड़ के चलूँ, क्योंकि रीट ही हमारा लक्ष्य नहीं है। आरपीएससी का हर एक एग्ज़ाम को, जैसा कि मैंने आपको भौतिक विभाग पढ़ाई थी तो भी मैंने कहा था कि जो राजस्थान है उसको हम पूरा डिटेल में अध्ययन करेंगे, है ना। तो मुझे लगा आपको नदियाँ पढ़ानी चाहिए। जिन बच्चों को नहीं देखना है, सिर्फ रीट का ही syllabus देखना है, तो मुझे वैसे रीट के लिए भी लगता नहीं है कि उन्होंने स्पेशल नदियाँ लिखी नहीं है राजस्थान की, लेकिन मुझे लगता नहीं है कि जहाँ भूगोल लिखती वहाँ नदियों में से क्वेश्चन नहीं आएगा। फिर भी अगर आपको लगता है कि syllabus में नदियाँ स्पेशल नहीं लिखा हुआ तो आप इस लेक्चर को स्किप कर सकते हैं, नेक्स्ट लेक्चर देख सकते हैं। लेकिन मुझे ज़रूरी लगा नदियाँ पढ़ाना, तो मैं यहाँ पर नदियाँ लेकर आई हूँ आज आपके लिए। और राजस्थान की नदियाँ मैं एक चैप्टर में ही नहीं पढ़ाऊँगी, दो तीन चैप्टर इनके करूँगी, ताकि जो बच्चे समझना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, सिर्फ रीट के लिए ही नहीं बल्कि अन्य एग्ज़ाम्स के लिए भी, तो वो इनको अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं। और यहाँ से नदियाँ पढ़ने के बाद में गारंटी है कि आप इनको कभी भूलोगे नहीं, जैसा मैं बता रही हूँ वैसे वैसे आप पढ़ते रहोगे। तो तो राजस्थान में अपवाह प्रणाली को तीन भागों में बांटा गया है। अपवाह प्रणाली मतलब राजस्थान में जिस तरह से पानी बहता है, जहाँ जितनी यहाँ पे नदियाँ हैं उनको उसके जो बहने का दिशाएं हैं उस आधार पर इनको तीन भागों में दोस्तों बांटा गया है अपवाह प्रणाली को, ठीक है। एक तो अरब सागरीय अपवाह प्रणाली, एक बंगाल की खाड़ी की अपवाह प्रणाली, एक आंतरिक अपवाह प्रणाली। तो सबसे पहले तो वैसे आप सबको पता होगा, आप सब प्रतियोगी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं कि कौन सा तो अरब सागर है और कौन सा बंगाल की खाड़ी है, लेकिन फिर भी जिन बच्चों को थोड़ा सा नहीं पता उनके लिए मैं एक बार बता देती हूँ।
कि ये जैसे अपना भारत का मैप है। अब दोस्तों इधर वाला जो है वो है अरब सागर, इधर वाला जो है वो है बंगाल की खाड़ी, ठीक है, और नीचे का जो आएगा उसे कह देंगे हिंद महासागर। तो इधर वाला जो हिस्सा है हमारे पश्चिम में जो गुजरात की सीमा से लेकर पानी स्टार्ट हो जाता है उसे कह देते हैं अरब सागर, और इसे कह देते हैं हमारी पूर्वी सीमा पर जो है उसे कह देते हैं बंगाल की खाड़ी, और इन सबको मिला के, इन सबको मिला के जो नीचे पूरा सागर बनता है उसे कह देते हैं हिंद महासागर। तो ये कह रहा है कि राजस्थान के अपवाह तंत्र को तीन भागों में बांटा गया है। हमारा राजस्थान कहाँ पे है? ऐसे हमारा राजस्थान है, है ना, थोड़ा सा अंदाजे के लिए बता रही हूँ, ऐसे हमारा राजस्थान है। तो कह रहा है तीन तरह से हमारी नदियों के अपवाह तंत्र को बांटा गया है। पहला अरब सागरीय अपवाह तंत्र, कुछ नदियां हैं जो अरब सागर में गिरती हैं, तो डायरेक्ट कोई नदी अरब सागर में यहाँ के आके मतलब बहुत कम नदियाँ गिरती हैं, क्योंकि हमारे तो हमारी सीमा के सहारे तो कोई सागर है ही नहीं ना। तो हम क्या करते हैं, कुछ नदियों को पानी दे देते हैं, या फिर इसकी कुछ खाड़ियों, खाड़ी जैसे यहाँ है वो भी अरब सागर के बन जाते हैं, उसको पानी दे देते हैं। तो हम ये मानते हैं कि हमारा इधर वाला पानी जो है वो अरब सागर में गिर रहा है। तो हमारा एक बार राजस्थान बना के बताती हूँ, देखो मैंने बनाया भी है थोड़ा सा, आप इतना ज़्यादा इससे थोड़ा तो समझ ही जाएंगे, बहुत अच्छा नहीं बना है पर आपको बताने के लिए इतना काफ़ी है। देखो ये जो इधर वाला हो जाएगा वो अरब सागर हो जाएगा, है ना, और इधर की जो नदियाँ जाएंगी वो जाएंगी बंगाल की खाड़ी में। जैसे चंबल जा रही है, चंबल जाके आगे यमुना में मिल जाएगी, है ना, यमुना में मिलके फिर यमुना अपना पानी कहाँ ले जाती है, गंगा में, और गंगा कहाँ ले जाती है, बंगाल की खाड़ी में। तो डायरेक्ट हमारी नदी बंगाल की खाड़ी में नहीं जा रही है, हमारी चंबल क्या कर रही है, अपना पानी लेके जा रही है, यमुना में मिला रही है, और यमुना किस में मिला रही है अपना पानी, गंगा में, और गंगा कहाँ मिला रही है, बंगाल की खाड़ी में। तो इधर वाली नदियाँ तो किसका हिस्सा हो जाएंगी, बंगाल की खाड़ी का, ठीक है, क्योंकि ये अपनी नदियाँ, इन नदियों का पानी अंतिम रूप से कहाँ जा रहा है, बंगाल की खाड़ी में। लेकिन इधर वाली न, जो नदियाँ हैं जिनका बहाव पश्चिम की ओर है, ये कहाँ हो जाएंगी, ये हो जाएंगी अरब सागरीय अपवाह तंत्र का, क्योंकि ये है कच्छ की खाड़ी में, ये जो ऊपर की दो नदियाँ वो गिरेंगी कच्छ की खाड़ी में, नीचे की गिरेंगी खंबात की खाड़ी में। तो ये कच्छ की खाड़ी और खंबात की खाड़ी किसका हिस्सा मानी जाएगी, इनका जो पानी है वो अंतिम रूप से जाएगा अरब सागर में। तो ये वाला हिस्सा अरब सागरीय अपवाह तंत्र का हो जाएगा और ये वाला हिस्सा हो जाएगा बंगाल की खाड़ी का, है ना। बहुत कम तो अपने नदियाँ और इनमें से भी बहुत कम इनका पानी है। बाकी जो बची कुची छोटी बड़ी नदियाँ हैं ना, छोटी छोटी सी नदियाँ, वो आंतरिक अपवाह प्रणाली, मतलब ना तो वो किसी नदी में पानी ले जाती है, आंतरिक अपवाह प्रणाली क्या होती है, ना तो वो किसी नदी में, बड़ी नदी में जाकर मिलती है, ना ही किसी सागर में या समुद्र में जाकर गिरती है। वो क्या करती है, जैसे मान लो यहाँ से नदी शुरू हुई, यहाँ पे ही ख़त्म हो गई, मतलब मरुस्थल में ही शुरू हुई, मरुस्थल में ही ख़त्म हो गई, है ना। मतलब नहीं है अपनी जैसे सीकर जिले में कातली नदी नहीं है, पहाड़ियों से पानी आता है, नदी सी बन जाती है, आगे जाके जब मैदानी भाग में प्रवेश करती है नदी सूख जाती है, है ना, मतलब ख़त्म हो जाती है नदी। तो वो थोड़ी किसी समुद्र में जाके गिरी है।
तो इन नदियों को क्या कहते हैं? आंतरिक अपवाह तंत्र। मतलब इनके बारे में ये कहा जाता है कि नदी जैसे यहाँ से शुरू हुई और यहाँ जाके सूख गई ना, जैसे अब आगे नदी दिखना बंद हो गया कि भाई हमें लगा नदी खत्म हो गई, लेकिन वो खत्म नहीं होती, उसका पानी धरती के अंदर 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 बहता रहता है, है ना। तो वो आंतरिक अपवाह प्रणाली उसकी ज़्यादा है, वो धरती पर नहीं दिख रही, लेकिन उसका पानी धरती के अंदर चला गया और वो अंदर अंदर बह रही है। तो राजस्थान में जो ज़्यादातर नदियां हैं वो आंतरिक अपवाह प्रणाली वाली हैं, जिनका पानी ना तो किसी समुद्र में गिरता है ना ही किसी बड़ी नदी से जाकर मिलता है, बल्कि वो धरती के अंदर ही समाहित हो जाती हैं, उन्हें कहते हैं आंतरिक अपवाह तंत्र। तो इसी आधार पर राजस्थान की अपवाह प्रणाली को तीन भागों में बांट दिया। देखो, अरब सागरीय अपवाह तंत्र में तो हमारे कुल पानी या नदियों का सोलह पॉइंट पाँच परसेंट आता है, बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र में तेईस पॉइंट तीन परसेंट आता है और आंतरिक अपवाह तंत्र में सबसे ज़्यादा आता है साठ पॉइंट दो परसेंट। तो ये विभाजन आपको याद होना चाहिए, ये विभाजन भी एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। अब आज हम सिर्फ पढ़ेंगे अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ, फिर हम पढ़ेंगे बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियाँ और फिर एक लेक्चर में हम पढ़ेंगे आंतरिक अपवाह प्रणाली। आराम आराम से चलेंगे क्योंकि अभी अपने ना तो एग्ज़ाम की डेट आई है और ना ही अपन को ऐसी कोई जल्दी है। बस जितना मैंने पढ़ाया है उतना भी आप रिवीजन करते रहोगे ना तो रीट की तैयारी आपकी बहुत अच्छे से हो जाएगी और आपको रीट में पास करवाने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन कंटिन्यूटी आपको बनाई रखनी होगी, हर रोज़ आपको छः सात घंटे तो मिनिमम पढ़ना ही होगा, चाहे आप बुक से पढ़ो, चाहे आप ऑनलाइन पढ़ो, चाहे आप रिवाइज़ करो, चाहे आप कुछ भी करो, लेकिन इतना तो आपको पढ़ के चलना ही होगा। लेकिन आप ऐसे सोचते हो कि एग्ज़ाम जिस दिन एग्ज़ाम के फॉर्म आएंगे उस दिन से पढ़ना शुरू कर देंगे, तो वो कभी नहीं होता है, क्योंकि एग्ज़ाम में दोस्तों आजकल इतना कंपटीशन हो गया है कि जब तक आप शुरू करोगे आपसे आगे लाखों बच्चे निकल चुके होंगे जो लॉकडाउन का फ़ायदा उठा रहे हैं और अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू किए हुए हैं। तो अगर आपको दौड़ में रहना है, इवन मैदान में खड़े भी रहना है ना, तो आपको कंटिन्यूटी देनी होगी। इवन लॉकडाउन में आपके, अब तो लॉकडाउन वगैरह सब ख़त्म हो गया, अब तो वापस से देश पटरी पे आने लग गया, तो आपको भी ज़रूरी है कि कभी भी एग्ज़ाम हो सकती है, तो आप सब कुछ भूल भुला के अपनी पढ़ाई में फिर से लग जाएं। तो अरब सागर में दोस्तों गिरने वाली नदियों में ना चार नदियां महत्वपूर्ण हैं, एक तो लूनी नदी, एक माही नदी, एक पश्चिमी बनास नदी और एक साबरमती नदी। हर एक नदी दिखाती हुई चलूंगी आपको और हर एक नदी का उद्गम बताऊंगी, कहाँ ख़त्म होती है वो बताऊंगी और कौन सी सहायक नदियाँ हैं वो भी बताऊंगी। सबसे पहली नदी है अपनी लूनी नदी। अजमेर जिले के दक्षिण पश्चिम में नाग पहाड़ से तो उत्पन्न होती है। कहाँ से उत्पन्न होती है? अजमेर जिले के दक्षिण पश्चिम में नाग पहाड़ से उत्पन्न होती है और मुहाना है कच्छ की खाड़ी गुजरात में चली जाती है। ये राजस्थान से गुजरात में चली जाती है और गुजरात में कच्छ की, गुजरात से होते हुए कच्छ की खाड़ी में जाकर यह गिरती है। ठीक है, कुल लंबाई किसकी कुल लंबाई इसकी है चार सौ पचानवे किलोमीटर और राजस्थान में इसकी कुल लंबाई है 330 किलोमीटर। आगे राजस्थान से आगे बहती है, लेकिन राजस्थान में इसकी लंबाई कितनी है? 330 और कुल लंबाई कितनी है इसकी? चार सौ पचानवे किलोमीटर। बहती कहाँ कहाँ पे है? अजमेर, नागौर, पाली, जोधपुर, बाड़मेर और जालोर। आगे दिखाऊँगी मैप में, एक बार फैक्ट अपन पढ़ लेते हैं। तो यह सात राज्यों में, छह राज्यों में बहती है, अजमेर में, नागौर में, पाली, जोधपुर, बाड़मेर और जालोर। ठीक है, उपनाम इसके अन्य नाम भी है दोस्तों, साकरी, लवणवती, सागरमती नदी इनको कहा गया है और इसके अलावा कालिदास ने इसे अंतःसलीला भी कहा है। तो साकरी नदी आ जाए, अगर लवणवती नदी आ जाए और अगर आ जाए सागरमती नदी, तो ये सब भी लूनी नदी के ही उपनाम है और कालिदास ने इसे अंतःसलीला नदी भी कहा है। बालोतरा बाड़मेर तक इसका जल मीठा है और आगे इसका जल खारा हो जाता है। दोस्तों अजमेर से लेके बालोतरा बाड़मेर तक इसका जल मीठा है और आगे चलकर इसका जल खारा हो जाता है। यह भी एक बहुत इंपॉर्टेंट विशेषता इस नदी की मानी जाती है, क्योंकि बालोतरा बाड़मेर तक इसका जल मीठा रहता है और आगे जाके फिर ये पूर्ण रूप से रेगिस्तानी क्षेत्र में आ जाते हैं ना, इसका जल खारा हो जाता है। पश्चिमी राजस्थान की महत्वपूर्ण नदी है, क्योंकि पश्चिमी राजस्थान में इसके अलावा कोई भी नदी नहीं है जो इतनी बड़ी हो और इतनी लंबाई में बहती हो, तो यह एकमात्र नदी है अपने पास पश्चिमी राजस्थान के लिए। और इसके सहायक नदियाँ आपको याद रखनी ही है, सूकड़ी, मीठड़ी, जो लीलड़ी, जोजड़ी, जवाई, बांडी, गुहिया। याद करने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, सेम से नाम है दोस्तों, अपने राजस्थानी नाम जैसे होते हैं वैसे ही नाम है, सूकड़ी, मीठड़ी, लीलड़ी, जोजड़ी, जवाई, बांडी और गुहिया। जोजड़ी नदी एकमात्र है जो दाएँ किनारे पर मिलती है और जवाई नदी इसकी सबसे बड़ी सहायक नदी है। ये सारे फैक्ट अभी मैं आपको दिखाती हूँ, देखो ये है आपकी लूनी नदी। यहाँ से अजमेर में नाग पहाड़ से ये उत्पन्न हो रही है, ठीक है। अजमेर के बाद में जाती है नागौर, नागौर के बाद में पाली, पाली के बाद में जोधपुर, जोधपुर के बाद में बाड़मेर और बाड़मेर के बाद में जालोर से होते हुए गुजरात के कच्छ के खाड़ी में, ये है यहाँ पे कच्छ की खाड़ी, इसमें जाके विलीन हो जाती है। तो समझ में आ गया, रास्ता समझ में आ गया। सबसे पहले अजमेर, अजमेर से फिर नागौर की सीमा, मतलब अजमेर से थोड़ा ऊपर की तरफ चलती है नागौर की तरफ, है ना। फिर नीचे उतरती है पाली में आती है, फिर ऊपर चढ़ती है जालोर में जाती है, फिर बाड़मेर जोधपुर में जाती है, फिर बाड़मेर और बाड़मेर के बाद में जालोर से नीचे उतरती हुई यह कच्छ के खाड़ी में आ जाती है। तो कहाँ कहाँ बह रही है याद कर लो, क्योंकि कई बार या दोस्त पाँच छः नदियाँ ही इंपॉर्टेंट हैं, तो कई बार अपने बहाव क्षेत्र पूछ लिया जाता है। तो अजमेर, नागौर, पाली, जोधपुर, बाड़मेर, जालोर। अजमेर, नागौर, पाली, जोधपुर, बाड़मेर और जालोर, इन इनमें यह बहती है। तो एक और चीज़ मैंने आपको बताया, शुरू हो गई अजमेर के नाग पहाड़ से, गिर गई कहाँ पे, कच्छ के मुहाने में, ठीक है।
कहाँ कहाँ से बहती है ये बता दी, राजस्थान में कितनी बहती है, यहाँ कितनी बहती है, इतने फैक्चुअल चीज़ें याद करने की ज़रूरत नहीं है, दिमाग में रहे तो अच्छा है, ना रहे तो बहुत अच्छा है। सहायक नदियाँ याद करने की ज़रूरत है दोस्तों आपको। सहायक नदियाँ कौन कौन सी है, देखो ये रही सुखड़ी जो जालोर से निकलती है। इसके अलावा दोस्तों जवाई नदी, जवाई नदी निकलती है पाली जिले के गौरैया गाँव से, है ना। इतना भी आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा है सूकड़ी मीठड़ी, है ना, ये एक चीज़ याद रखनी है, ये सूकड़ी मीठड़ी ये जवाई है ना, और ये जोजड़ी, मतलब जोजड़ी नहीं, खारी वगैरह, और खारी और सागी, ये सारी नदियाँ इसके बाएं किनारे पर मिलती है। बायां किनारा कैसे गिनोगे आप, जिस जहाँ से नदी स्टार्ट हो रही है और जिस तरफ बह रही है ना, उस तरफ मुंह करके खड़े हो जाओ, फिर अपना दायां और बायां हाथ देख लो, नदी कहाँ से स्टार्ट हो रही है, यहाँ से, तो हम कहाँ खड़े हैं, हम यहाँ खड़े हैं, हमारा मुंह है इधर, तो हमारा दायां हाथ कौन सा होगा, ये वाला, बायां हाथ कौन सा होगा, ये वाला। तो दाएं, तो ये वाली नदियाँ तो किधर हो गई, बाएं किनारे पर। नदी जिस तरफ बह रही है ना, खुद का मुंह भी उसी तरफ मान लो, फिर देखो आप दायां किनारा बायां किनारा, तो नदी इस तरफ बह रही है तो हमारा मुंह भी इस तरफ ही है, तो इस तरफ है तो ये वाला दायां किनारा, ये वाला बायां किनारा। तो आप एक चीज़ नोटिस करो कि सारी नदियां जो हैं वो सारी बाएं किनारे पर मिल रही हैं, एकमात्र नदी ये है जोजड़ी जो दाएं किनारे से मिल रही है, मतलब ऊपर की तरफ से एकमात्र सहायक नदी मिल रही है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाती है जोजड़ी, है ना। और एक और चीज़ इसमें इंपॉर्टेंट है वो है जवाई नदी। जवाई नदी लूनी नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है और जवाई नदी पर जवाई बांध भी बना हुआ है। तो लूनी नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है, जवाई नदी। और एकमात्र बाएं किनारे पर मिलने वाली, दाएं किनारे पर मिलने वाली नदी कौन सी है, जोजड़ी। तो ये हो गई दोस्तों लूनी नदी, कितनी सिंपल सी चीज़ है। देखो सहायक नदियाँ सुकड़ी, मीठड़ी, लीलड़ी, जोजड़ी, जवाई, बांडी और गुहिया, और एकमात्र दाएं किनारे पर मिलने वाली है जोजड़ी। और जवाई के बारे में याद कर लेना, सबसे बड़ी सहायक नदी है, बालोतरा तक इसका जल मीठा है। ये और दिखा देती हूँ आपको, ये देखिए यहाँ से शुरू होके बाड़मेर में बालोतरा नामक स्थान है, यहाँ तक इसका जल मीठा है, इसके आगे यहाँ पे इसका जल हो जाता है खारा। तो ये चीज़ भी यहाँ पे इसमें इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो ये हो गई हमारी लूनी नदी, ठीक है। अब आगे चलते हैं माही नदी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लूनी और माही दोनों। तो माही नदी का उद्गम होता है मध्य प्रदेश के धार जिले के अमरोरू पहाड़ी से। राजस्थान में इसका उद्गम नहीं है दोस्तों, मध्य प्रदेश से निकल कर आती है यह नदी, मध्य प्रदेश के धार जिले की अमरोरू पहाड़ी से निकलती है। और मुहाना कहाँ है, खंबात की खाड़ी में। कच्छ की खाड़ी में नहीं गिरती है, ये गिरती है खंबात की खाड़ी में, यह भी गुजरात में ही स्थित है। इसकी कुल लंबाई है पाँच सौ छिहत्तर किलोमीटर और राजस्थान में मात्र एक सौ इकहत्तर किलोमीटर ही यह बहती है। कितनी बहती है, एक सौ इकहत्तर किलोमीटर। अब राजस्थान में प्रवेश कहाँ करती है, राजस्थान में बांसवाड़ा के खांदू जिले से प्रवेश करती है। ये भी इम्पोर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। और राजस्थान के तीन ही राज्यों में बहती है, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा और डूंगरपुर। वैसे प्रतापगढ़ तक भी नहीं बहती है, लेकिन प्रतापगढ़ से इसकी सहायक नदी निकल के आती है, इसलिए इसका बहाव क्षेत्र इन तीन राज्यों को मान लिया जाता है।
डूंगरपुर और बांसवाड़ा की ये प्राकृतिक सीमा बनाती है, इन दोनों की सीमा बनाती है नदी। सहायक नदियाँ कौन सी है? सोम, जाखम, मोरेन, एराव, चाप और अनास। आप सोम, जाखम, मोरेन भी याद कर लोगे तो भी बहुत है, लेकिन सारी ही याद कर लेना, तीन चार बार दोहराओगे आपकी याद हो जाएगा। सोम, जाखम, मोरेन, एराव, चाप, अनास। सोम, जाखम, मोरेन, एराव, चाप और अनास। कर्क रेखा को दो बार काटती है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। कर्क रेखा जो हमारे बांसवाड़ा से होकर गुजरती है दोस्तों, इसको दो बार काटती है। एकमात्र ऐसी नदी है पूरे भारत की जो कर्क रेखा को दो बार काटती है, तो यह फैक्ट अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है। बांसवाड़ा में बोरखेड़ा नद, बोरखेड़ा स्थान पे माही बजाज सागर बांध इस नदी पर बनाया गया है। इसे वागड़ की गंगा, काठल की गंगा और आदिवासियों की गंगा कहा कहते हैं। इसके उपनाम हो गए सारे, वागड़ की गंगा, काठल की गंगा और आदिवासियों की गंगा। त्रिवेणी संगम बनाती है। त्रिवेणी संगम क्या होता है? जहाँ पे तीन नदियाँ मिलती है ना, उसे त्रिवेणी संगम बोला जाता है और वो भारत में एक तीर्थ स्थान के रूप में हो जाता है। तो कौन कौन सी तीन नदियाँ मिलती हैं? माही तो है ही जैसे, और सोम और जाखम नदियाँ भी आकर मिलती है। कहाँ पर? डूंगरपुर के वेणेश्वर स्थान पे मिलती हैं। तो त्रिवेणी संगम कहाँ है? डूंगरपुर के वेणेश्वर स्थान पर। तो अभी मैं आपको माही नदी दिखा देती हूँ। ये देखिए दोस्तों, एक मिनट, देखो इंडिया मतलब राजस्थान से नहीं निकल रही है, मध्य प्रदेश, यहाँ हमारी एमपी की सीमा ही तो टच हो रही है, तो मध्य प्रदेश के धार जिले की अमरोरू पहाड़ी से निकल के आ रही है। और ये यहाँ पे जहाँ राजस्थान में प्रवेश करती है वो कौन सी जगह है? बांसवाड़ा में खांदू स्थान है, है ना, खांदू स्थान पर प्रवेश कर रही है। और बांसवाड़ा में बहते हुए बांसवाड़ा और डूंगरपुर की सीमा बना रही है। देखिए यहाँ पे ये सीमा बनाती हुई ऐसे निकल जाती है और कहाँ जाती है? खंबात की खाड़ी है। नीचे की तरफ कौन सी खाड़ी है? खंबात की खाड़ी। मतलब खंबात की खाड़ी से लास्ट में पानी चला जाएगा अरब सागर में, है ना। तो राजस्थान से निकल गई कर्क रेखा, ऐसे आ रही है अपने यहाँ पे। तो कर्क रेखा को दो बार काट दिया ना, एक बार ऐसे और एक बार ऐसे, है ना। कर्क रेखा को दो बार काट दिया, है ना। इतनी सारी इंपॉर्टेंट बातें हो गई। निकल रही है मध्य प्रदेश की अमरोरू पहाड़ियों से, जा रही है खंबात की खाड़ी में, राजस्थान में प्रवेश करती है बांसवाड़ा के खांदू नामक स्थान से। और बांसवाड़ा में बोरखेड़ा स्थान पर इस पे कौन सा बांध बनाया गया है? माही बजाज सागर बांध बनाया गया है, ठीक है। इसके अलावा इसकी दो सहायक नदियां तो मैं आपको मैप में दिखा देती हूँ। एक तो है सोम, सोम आती है दोस्तों उदयपुर के पीछे बीछामेड़ा पहाड़ियों से निकल कर आती है सोम, और उदयपुर और डूंगरपुर में बहते हुए डूंगरपुर में वेणेश्वर नामक स्थान पर किस में मिल जाती है? इसमें माही नदी में, ठीक है। और दूसरी है जाखम, है ना। जाखम नदी कहाँ आती है? जाखम नदी प्रतापगढ़ की छोटी सादड़ी तहसील से निकल कर आती है और यह भी डूंगरपुर में वेणेश्वर नामक स्थान पे माही नदी में मिल जाती है। तो इधर से आके सोम मिल गई, इधर से आके जाखम मिल गई और नीचे से माही बह ही रही थी। तो तीनों नदियों का संगम स्थल क्या कहलाया? वेणेश्वर कहलाया या फिर त्रिवेणी धाम कहलाया। तो इसे हम आदिवासियों का तीर्थ स्थल भी कहते हैं, ना।
और इसी नदी के उपनाम है वागड़। क्यों कहते हैं? तो बांसवाड़ा और डूंगरपुर का उपनाम था ना वागड़, तो वागड़ की गंगा, काठल की गंगा और या फिर आदिवासियों की गंगा भी इसे बोला जाता है। तो ये है दोस्तों माही नदी बहती कहाँ कहाँ पे बहती तो सिर्फ बांसवाड़ा में ही है और बांसवाड़ा और डूंगरपुर की सीमा बनाती है और इसके सहायक नदियों ऊपर नीचे से निकल के आते हैं, इसलिए सोम और जाखम इसके सहायक नदियाँ सोम, जाखम, मोरेन, चाप, अनास, है ना, ये सभी इसके जाखम सहायक नदियाँ हैं। सोम, जाखम और माही मिलकर बनाती हैं त्रिवेणी संगम। तो यही इंपॉर्टेंट बातें हैं इसकी, इसके अलावा कोई इंपॉर्टेंट बात नहीं है। पाँच सौ छिहत्तर किलोमीटर की लंबाई है और एक सौ इकहत्तर किलोमीटर यह राजस्थान में बहती है, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों, पश्चिमी बनास और साबरमती, ये दो छोटी छोटी नदियां हैं, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर याद रख सको तो रख लेना, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है, बस जानकारी के लिए मैं यहाँ पे बता रही हूँ। याद रखने वाली है वो दोनों, लूनी और माही, दोनों के सहायक नदियाँ, दोनों का बहाव क्षेत्र कहाँ से शुरू होती हैं, कहाँ से ख़त्म होती हैं, वो दोनों याद रखनी है। इन दोनों के लिए कुछ भी ज़रूरी नहीं है, बस जानकारी के लिए पढ़ लो चाहे आप, कोई नहीं पूछेगा एग्जाम में इतनी ज़्यादा इनसे, कोई ज़्यादा ही टफ पेपर अगर बनाना हो तो ही पूछा जाएगा, नहीं तो नहीं पूछेंगे। पश्चिमी बनास, इसका उद्गम होता है अरावली के पश्चिमी ढाल में आबू पर्वत के निकट सिरोही की नया सिनावरा तहसील से, मतलब सिरोही जिले की नया सिनावरा तहसील से निकलती है आबू पर्वत से। मुहाना है कच्छ की खाड़ी में और सहायक नदियां हैं सूकली, धारवेल, गोहलन और कुकड़ी। सूकली, धारवेल, गोहलन और कुकड़ी। तो छोटी सी बात है दोस्तों, पश्चिमी बनास नदी का नाम, ये वो वाली बनास नहीं है जो राजसमंद से निकल के टोंक में जाती है, वो वाली बनास, ये वो वाली बनास नहीं है, ये पश्चिमी बनास है। बनास अलग है, पश्चिमी बनास अलग है। ये बहुत छोटी सी नदी है, वो बनास तो बड़ी नदी आएगी, ठीक है। तो अरावली के प-, मतलब अरावली के गुरु शिखर, मतलब गुरु शिखर नहीं, आबू पर्वत में, आबू पर्वत में सिरोही जिले के नया सिनावरा तहसील से निकलती है, कच्छ की खाड़ी में गिर जाती है। और सूकली, धारवेल, गोहलन और कुकड़ी इसकी सहायक नदियाँ। ये देखिए दोस्तों, पश्चिमी बनास मैंने बनाई है, बस इतना सा ही है पश्चिमी बनास, ये भी कच्छ की खाड़ी में गिरती है। दोस्तों ये जो ऊपर वाला भाग है ये कहलाता है कच्छ की खाड़ी, और ये जो नीचे वाला भाग है ये कहलाता है खंबात की खाड़ी। तो याद रखिएगा, ऊपर आएगी कच्छ की खाड़ी, नीचे आएगी खंबात की खाड़ी, मतलब क पहले आएगा, ख बाद में आएगा, है ना, जैसे बारखड़ी में आता है ना, सेम वैसे ही आएगा। और एक है साबरमती नदी, तो साबरमती नदी का उद्गम होता है उदयपुर जिले के दक्षिणी पश्चिमी भाग में कोटड़ा तहसील की पदराला के पहाड़ियों से साबरमती का उद्गम होता है और खंबात की खाड़ी में गिरती है। वाकल, हथमती, मेशरा, बेतरक और माजम ये इसके सहायक नदियां हैं। तो कहाँ से उद्गम हो रहा है? इसका उद्गम उदयपुर से ही हो रहा है और उदयपुर में पदराला, कोटड़ा तहसील की पदराला पहाड़ियों से उद्गम हो रहा है। गिरती कहाँ पे है? खंबात की खाड़ी में गिरती है। सहायक नदियां हैं वाकल, हथमती, मेसरा, बेतरक और मातम। तो दोस्तों ये देखिए, ये नीचे की तरफ उदयपुर से उद्गम हो रहा था, उदयपुर से इधर सा, साबरमती, ये भी खंबात की खाड़ी में ही गिर जाती है, ठीक है। और वाकल हथमती मेसरा, तो ये दोनों नदियां आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। बस अगर आपको कई बार अगर ऐसे दे दे कि अरब सागरीय अपवाह तंत्र का हिस्सा निम्न में से कौन सी नदी नहीं है या कौन सी है, तो उनमें से ये एक नाम आ जाए, मान लो कि साबरमती, अगर आपको यही नहीं पता होगा कहाँ से बहती है, कौन सी आ गई, या साबरमती तो सुना ही नहीं मैंने, पश्चिमी बनास कौन सी आ गई, इसके लिए मैंने आपको यहाँ पे बताया। बाकी अगर क्वेश्चन आएगा इंपॉर्टेंट तो माही नदी और लूनी नदी इनमें से ही आएगा, इनसे बाहर मतलब इतना टफ पेपर रीट में तो नहीं बनाते हैं, आरएस वाले ज़रूर इन सब चीज़ों को ध्यान में रख सकते हैं, रीट के लिए इतना ज़रूरी नहीं है। तो ये था हमारा अरब सागरीय अपवाह तंत्र। चार नदियां हमने पढ़ी, पहली पढ़ी लूनी, दूसरी पढ़ी माही, तीसरी पढ़ी पश्चिमी बनास और चौथी पढ़ी साबरमती। चारों नदियां अंततः अपना पानी अरब सागर में ले जाती है। सोलह पॉइंट पाँच परसेंट हिस्सा हमारे अपवाह तंत्र का अरब सागर में आता है। तो ये था हमारा अरब सागरीय अपवाह तंत्र। कल हम पढ़ेंगे बंगाल की खाड़ी अपवाह तंत्र और परसों हम पढ़ेंगे आंतरिक अपवाह तंत्र। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, समझ में आ रहा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करते रहें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच.